Welcome to Shreejifood. आज हम बनाएंगे white dhokla. White dhokla taste में बहुत ही बढ़िया लगता है और उसे बनाना बहुत ही आसान है। और इसे बनाने के लिए हम जो बैटर यूज़ करते हैं वो भी मैंने घर पे ही रेडी किया है। तो चलिए white dhokla किस तरह से बनाना है वो हम देख लेते हैं। हर रोज़ इस तरह की नई नई रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाजू में दिए गए इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर दे ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ढोकला बनाने के लिए ये मैंने दो कप इडली का बैटर लिया है। फर्मेंटेशन होने के बाद हमें दो कप यूज़ करना है। इसे किस तरह से बनाना है वो चैनल पे बताया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया है। इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करके मिक्स कर ले। अब हम इसमें इनो ऐड करेंगे, जिसे हम फ्रूट सॉल्ट बोलते हैं, जो रेगुलर आता है ब्लू बॉटल में, वो हम ऐड करेंगे। तो इतनी क्वांटिटी में हम हाफ टी स्पून इनो ऐड करेंगे। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर ले और इनो ऐड करने के बाद हो सके तो बैटर को एक ही साइड घुमाए तो रिजल्ट बहुत ही बढ़िया मिलता है। इसकी कंसिस्टेंसी हम चेक करते हैं। अभी ये ठीक है तो हम इसमें थोड़ा पानी ऐड करेंगे। अराउंड दो टेबलस्पून जितना पानी मैंने अभी ऐड किया है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले। जैसा हम इडली का बैटर रखते हैं सेम वैसा ही हमें रखना है। इस तरह का मीडियम थिक हम इसे रखेंगे। अब ढोकला बनाने के लिए जो थाली हम यूज़ करते हैं उसी को हम ऑयल लगा देंगे और साथ में पानी भी गर्म करने के लिए रख देंगे। दोनों थाली में हम ऑयल लगा देंगे। अब जो बैटर हमने रेडी करके रखा है वो इसमें ऐड करेंगे। आप अगर थिक ढोकला बनाना चाहते हो तो थोड़ा ज़्यादा ऐड करें। अभी मैं जो ढोकला बना रही हूँ उसकी थिकनेस मीडियम थिक रहेगी। अच्छी तरह से स्प्रेड कर दे। दोनों थाली में मैंने बैटर ले लिया है। इसके ऊपर थोड़ा काली मिर्च का पाउडर हम ऐड करेंगे। थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करें। अब ये दोनों थाली रेडी है, इसे स्टीम करने के लिए रखेंगे। तो पानी उबलना शुरू हो उसके बाद ही थाली उसमें रखें। तो दोनों थाली हम इसमें रख देते हैं।
इसका ढक्कन बंद कर दे और इसे मीडियम गैस पे 12 से 13 मिनट तक हम स्टीम होने देंगे। 12 मिनट हो चुकी है, गैस स्लो करेंगे और इसे चाकू की मदद से चेक कर लेंगे। आप हाथ से छुओगे तो भी इसकी ऊपर की स्किन ड्राई लगेगी। चाकू भी क्लीन निकला है, मतलब ये हो चुका है। थाली को बाहर निकाल लिया है। चार से पाँच मिनट के बाद अब हम इसे कट कर लेंगे। तो पहले सीधा कट करें। अब थाली को हम घुमा लेंगे और ढोकला हम स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। दोनों थाली मैंने कट कर ली है। अब तड़का लगाने के लिए दो टेबलस्पून ऑयल गरम करने के लिए रखा है। उसमें हाफ टी स्पून राई ऐड करें। बाकी की थाली भी मैंने स्टीम होने के लिए रख दी है। राई हो चुकी है, उसमें थोड़ा जीरा ऐड करेंगे। राई और जीरा हो चुका है, गैस बंद कर देंगे। कटी हुई हरी मिर्च इसमें ऐड करें। मैंने तीन कटी हुई हरी मिर्च ली है। करी पत्ता ऐड करें। थोड़े से वाइट तिल हम ऐड करेंगे। तड़का रेडी है। इसे हमने जो ढोकला कट करके रखा है उसके ऊपर ऐड करेंगे। चम्मच की मदद से पूरी थाली में ये तड़का हम ऐड करेंगे। स्प्रेड करते जाएँगे। दोनों थाली पे तड़का लगा दिया है। थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया ऐड करें। अब इस ढोकला को निकालना कैसे है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो जहाँ से कट किया है वहीं से हम इस तरह से ढोकला निकाल लेंगे। इस तरह से हमने जो ढोकला बनाया वो एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है, तो इसे सर्व करते हैं। अब हमारा white dhokla सर्विंग के लिए रेडी है। ये टेस्ट में बहुत ही बढ़िया बनता है और आपने देखा इसे बनाना बहुत ही ईजी है, तो आप भी बनाकर ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में ये सभी को बहुत ही पसंद आएगा। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी।